नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, class 10th की हम साइंस की वर्कशीट करने जा रहे हैं, वर्कशीट नंबर 77, जिसकी डेट है twenty fifth of January. Acid bases and salts के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे बेटा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, acid base indicators are dyes और mixture of dyes which are used to indicate the presence of acid and bases. तो ये क्या इंडिकेटर्स होते हैं कि भाई अगर किसी सब्सटेंस में आपने इनको मिक्स किया तो आपको ये पता चल जाएगा कि जिस सब्सटेंस का मिक्स किया है वो सब्सटेंस एसिड या बेस है। कैसे पता चल जाएगा कि इस इंडिकेटर के अंदर एसिड मिलने पर कुछ और परिवर्तन आते हैं और बेस मिलने पर कुछ और परिवर्तन आते हैं, जिससे अपने को पता चल जाता है। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, name the natural resource of each of the following. तो आपके पास सबसे पहले उसने सिट्रिक एसिड का नेचुरल रिसोर्स पूछा है। तो भाई सिट्रिक एसिड का नेचुरल रिसोर्स होता है बच्चों लेमन। उसके बाद ऑक्सैलिक एसिड का नेचुरल रिसोर्स पूछा है तो वो होता है टमाटो। और लैक्टिक एसिड का होता है बेटा कर्ड। उसके बाद name some natural indicators and synthetic indicators. तो नेचुरल में तो आप यही तीन नाम लिख दीजिएगा, लेमन, टमाटो एंड कर्ड। तो लेमन और कर्ड लिख देते हैं। सिंथेटिक इंडिकेटर्स की अगर आप बात करेंगे तो कुछ मार्केट में अवेलेबल होते हैं, जैसे मिथाइल ऑरेंज। हम में से बहुत सारे लोगों ने इस पर्टिकुलर कंपाउंड को अपने स्कूल्स में ज़रूर देखा होगा। स्कूल्स के अंदर ये बहुत ही कॉमनली यूज्ड केमिकल होता है, phenolphthalein, comma P H E N O L P H T H A L E I N, phenolphthalein. तो फिनोप्थलीन जो होता है वो भी एक बहुत ही कॉमनली यूज्ड सब्सटेंस है। I hope आपको ये बात पता होगी। अब आपको अगला सवाल बताना था बेटा कि ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स क्या होते हैं। तो देखिए क्वेश्चन मुश्किल नहीं है। वो सब्सटेंसेस, वो इंडिकेटर्स जो कि अपनी स्मेल को चेंज कर लेते हैं in presence of the indicators, उनको हम कहते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। तो किसको कहते हैं भाई ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर बेटा? क्या लिखेंगे इसके डेफिनेशन में? Substances, substances whose smell depends, whose smell depends, किस बात पर डिपेंड करती है? Whether it is mixed with acid और basic solution, whether it is mixed with एसिड और बेसिक सॉल्यूशन, इस बात पर डिपेंड करती है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स अगर हम सोचते हैं बेटा, तो एग्जाम्पल के तौर पर गार्लिक हो सकता है, टर्मरिक हो सकता है, ऑनियन एटसेट्रा कुछ भी हो सकता है। तो I think ये भी क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Next question is why does dry HCl not change the colour of dry litmus paper? तो इसका आंसर होता है because of absence of water, क्योंकि वाटर ही नहीं है जिसके साथ ये कोई सोल्यूशन आपने नहीं दिया है, तो इसलिए इसका आंसर जो होता है ये रह जाता है। ठीक है, ये भी मेरे ख्याल से क्लियर होगा आंसर, इसमें भी कोई दिक्कत तो नहीं है। आसान सा क्वेश्चन है कि ड्राई एच सी एल पे क्यों दिक्कत नहीं होता, क्योंकि वाटर नहीं है, so it does not, it मतलब H C L does not dissociate to give H plus ions. और जब H plus ions नहीं होते हैं तो उसके बिना पीएच को नापना जो है पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि एसिड H ions कब देता है, only in aqueous solution. Water लिख दो या ब्रैकेट में क्या लिख सकते हो, एक्वस सॉल्यूशन भी लिख सकते हो, एस ओ एल एन मतलब सॉल्यूशन। अब name the acid present in the following, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ये भी बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सा क्वेश्चन है कि भाई इनमें से किस चीज़ में कौन कौन सा एसिड प्रेजेंट है। तो टोमेटो में तो अभी आप ऊपर ही पढ़ के आए थे बेटा, क्या होता है, ऑक्सैलिक एसिड। विनेगर में क्या होता है, आप थोड़ा आगे जाके पढ़ेंगे बड़ी क्लासेस में, एसिटिक एसिड। उसके बाद टैमरिंड में कौन सा होता है, टैमरिंड में होता है टार्टरिक एसिड। ठीक है, I hope ये भी क्लियर होगा आंसर। अब सिक्स्थ क्वेश्चन था कि भाई आप ऐसा क्या करेंगे कि एसिड या बेस है विद the chemical. तो दो सिंथेटिक इंडिकेटर्स आपने पढ़े थे, उनके हम नाम लिख लेते हैं, जैसे मिथाइल ऑरेंज, जैसे मिथाइल ऑरेंज, और दूसरा आपको याद होगा आपने एक और बहुत बड़ा सा नाम पढ़ा था, फिनोल्फ्थलीन। I hope सबको हमें से याद रहेगा, वो नाम बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है, जो कि बहुत ही कॉमनली यूज़ किया जाता है, फिनोल तो इन दोनों की प्रेजेंस में आपको बताना है कि भाई कैसे आप टेस्ट कर सकते हैं। तो मिथाइल ऑरेंज में अगर एसिड होता है तो इसका कलर रेड होता है और अगर बेस होता है तो येलो होता है। और फिनोप्थलीन जो होता है उसके प्रेजेंस में कलरलेस एसिड के साथ और बेस के साथ अपना कलर आता है पिंक। ठीक है, तो कलरलेस एंड पिंक हो गया। ठीक बेटे, उसके बाद एक हम लिटमस पेपर की भी बात कर सकते हैं तीसरे नंबर पर, इसको हम बोलते हैं लिटमस पेपर। हालांकि यहाँ पर उसने केमिकल की बात की है तो केमिकल नाम ढूंढते हैं। तो बेटा जो लिटमस पेपर वाला होता है हमारा, अगर हम उसकी बात करते हैं तो लिटमस पेपर जो केमिकल है इस केमिकल से बना है। अगर लिटमस पेपर जो होता है इस to test whether solution acidic basic, तो जो लाइट ब्लू लिटमस पेपर है वो एसिड की प्रेजेंस में क्या हो जाता है, रिएक्शन विद एसिड करने पर रेड कलर का हो जाता है। और रेड लिटमस पेपर जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है ब्लू, कब जब वो कन्वर्ट होता है बेस के साथ। तो ये अपने को मालूम होना चाहिए। ठीक है, तो डिपेंड करता है कि लिटमस पेपर जो है कौन सा हो। अगर लिटमस पेपर कैसा था, ब्लू था, तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, रेड में। और लिटमस पेपर अगर रेड था और बेस के साथ रिएक्ट किया तो किस में चला जाएगा, ब्लू में। और न्यूट्रल होता है कौन सा, पर्पल कलर का। अब देखिए अगला क्वेश्चन सिक्स के बाद सेवन, तो क्वेश्चन है write any three physical properties of acids and base. कि आपको तीन प्रॉपर्टीज़ लिखनी है एसिड और बेस की। तो भाई एसिड और बेस की तीन तीन प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। तो भाई एक तो हमने ये देखा अभी भी कि टर्न्स ब्लू लिटमस रेड, एक तो अभी अभी आपने देखा लिटमस पेपर वाला, turns blue litmus red, correct. दूसरा जो था हमारे पास, अगर हम बेस की बात करते हैं तो टर्न्स रेड लिटमस ब्लू, ठीक है। एसिड का दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है, तो हम जानते हैं इस प्रॉपर्टी को, तो सोर इन टेस्ट, थोड़े से खट्टे होते हैं। बेस की प्रॉपर्टी क्या होती है, बिटर इन टेस्ट, कड़वे। और क्या हो सकता है, कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ये तो दोनों के कॉमन पॉइंट होता है। साथ ही में ये भी हम कह सकते हैं कि एसिड्स और बेस में not soapy to touch, soap जैसी फीलिंग नहीं आती ऑन टचिंग देम, और ये थोड़े सोपी टू टच होते हैं।
या आप चौथा पॉइंट लिखना चाहें दोनों में तो क्या लिख सकते हैं, कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी, और बेस भी कंडक्ट कर सकता है इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि आयंस में डिसोसिएट हो सकता है। ठीक है, उसके बाद एट्थ क्वेश्चन है, given below are the results of solution tested with universal paper indicator. इसको आपको अरेंज करना है सीक्वेंस में। तो देखिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि रेड से आप येलो की तरफ बढ़ते हैं, ये बात तो अपने को क्लियर है ही, इतना तो अपने को समझ में आ चुकी है बात। तो रेड सबसे कौन है, ठीक है, इंक्रीजिंग पीएच वैल्यूज में बढ़ाना है, सबसे पहले सबसे कम लिखा जाएगा, तो सबसे पहले कौन लिखा जाएगा इसमें, सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड के बाद कौन लिखा जाएगा, वॉशिंग लिक्विड जो येलो है, और फिर ब्लू तो बेस होता ही है, और दोनों में से लाइट ब्लू पहले लिख देंगे हम, यानी कि जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, और डार्क ब्लू बाद में, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है ना। और चौथे नंबर पर क्या रह जाएगा बेटा, मेटल पॉलिश। कॉमन सेंस लगा के हम इस क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। अब अपने के पास एक ही क्वेश्चन बच गया, that is question number 9। क्या है बेटा क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर? क्वेश्चन नंबर 9 में है कि colour obtained on pH paper for highly acidic. तो भाई एसिड के लिए तो आपने अभी अभी बना ही था बेटा कि हाईली एसिडिक के लिए क्या होगा, रेड, हाईली बेसिक के लिए क्या होगा, ब्लू, और न्यूट्रल के लिए देखो अभी लिखा हुआ है litmus solution is a purple dye from plant lichen, lichen मतलब फंगस और एल्गी का association. When the litmus paper is neither acidic nor basic, उसका कलर क्या होता है, पर्पल, यानी कि न्यूट्रल में क्या होता है, पर्पल। तो बच्चों आई थिंक ये वर्कशीट अपने को समझ में आ गई होगी। अगर वर्कशीट समझ में आ गई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, मैं हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।